नमस्कार दोस्तों, मैं आपको ऐसे चमत्कारी औषधीय फूल के बारे में बताऊंगा जिसके द्वारा एक विशेष प्रकार की जादुई गोली बनती है, जिसको मुंह में रखने मात्र से आप गायब हो सकते हो, अर्थात आप अदृश्य हो जाओगे। है ना दोस्तों, हैरान कर देने वाली बात। अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपको भी गायब होने की शक्ति के बारे में जानकारी मिले और आप लोग भी इस प्रयोग को आजमाना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूं। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप किस प्रकार से गायब हो सकते हैं। तो दोस्तों जिस चमत्कारी औषधीय फूल के बारे में बात कर रहा हूं उसका नाम है दोस्तों पलाश का फूल। जी हाँ दोस्तों, पलाश का एक पेड़ होता है और उसमें सफेद रंग के फूल उगते हैं। और मित्रों यही वो जादुई फूल है जिसके माध्यम से जादुई गोली बनती है और जिसको मुंह में रखने मात्र से इंसान गायब हो जाता है और वो वो इंसान उस इंसान के सामने होते हुए भी दिखाई नहीं देता और जैसे ही उस गोली को मुंह से बाहर निकालता है तो मनुष्य दिखाई देने लग जाता है। लेकिन मित्रों बहुत सारे भाइयों और बंधुओं को इन बातों पर विश्वास नहीं होगा। वो लोग इन बातों को गलत समझेंगे, पाखंड समझेंगे और इसे मनगढ़ंत कहानी समझेंगे। लेकिन मित्रों आपकी जानकारी के लिए बता देता हूं कि दोस्तों कुछ ऐसे रहस्यमयी ज्ञान हैं जो आज भी आम लोगों के पहुंच से बहुत बाहर हैं। दोस्तों आज भी हम लोग गायब हो सकते हैं, अदृश्य हो सकते हैं। बस आवश्यकता है कि हम वही विधि अपनाएं जो प्राचीन काल में अपनाई जाती थी और बड़े ही बारीकी के साथ ध्यान रखें, तभी हम गायब हो सकते हैं। मित्रों जो पलाश का सफेद फूल होता है बहुत ही दिव्य और चमत्कारी होता है। जहां पर भी पलाश का सफेद पेड़ का, जी हाँ दोस्तों, जहां पर भी पलाश का सफेद फूलों वाला पेड़ होता है मित्रों, वहां पर एक अलौकिक शक्ति का वास होता है। मित्रों जितना चमत्कारी पलाश का सफेद फूल है उतना ही चमत्कारी पलाश का पेड़ भी है जिसमें सफेद फूल उगते हैं। अगर मित्रों जिस पेड़ में सफेद, जी हाँ दोस्तों, जिस पलाश के पेड़ में सफेद फूल उगते हैं, यदि आप उसके नीचे आधा गिलास दूध रख देंगे ना तो दोस्तों वह दूध भर जाएगा चमत्कारी रूप से और और वह दूध गिलास से गिरने लग जाएगा। और तो और अगर आप दिन में पलाश के पेड़ के ऊपर चढ़ करके ऊपर आसमान में देखते हैं तो आपको तारे दिखेंगे। साथ ही साथ दोस्तों यदि किसी को कोई समस्या है, कोई रोग है, यदि इस पेड़ के नीचे आकर के स्नान करता है तो दोस्तों निश्चित ही वो कई रोगों से छुटकारा पा जाता है।
साथ ही साथ दोस्तों, अगर कोई मनुष्य इस इस पेड़ के नीचे आकर के ध्यान, साधना या तांत्रिक विद्या हासिल करना चाहता है और रहस्यमय शक्तियों को सिद्ध करना चाहता है तो दोस्तों पलाश के सफेद पेड़ के नीचे बैठ करके यदि यदि वो साधना करता है तो जल्दी सफल हो जाती है, बहुत ही जल्दी, और उसके अंदर अलौकिक शक्ति आ जाती है। लेकिन दोस्तों हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अदृश्य होने के लिए क्या करें, और अगला जो हमारा जो विषय है अगली वीडियो में लाएंगे। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएंगे कि गायब कैसे हों। दोस्तों गायब होने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए पलाश के सफेद फूल चाहिए। जी हाँ दोस्तों, और पलाश के सफेद फूल चाहिए। पलाश के फूल तो दोस्तों तीन से चार प्रकार के होते हैं, जैसे नारंगी, पीला, लाल और सफेद। तो दोस्तों आपको सफेद पलाश का पेड़ खोजना है जिसमें सफ, जिसमें सफेद पलाश के फूल लगते हैं। उन सफेद पलाश के फूलों को ला करके आपको जो है इनको अच्छे से खरल में खरल करना है, यानी इसको बांटना है खरल में, और इसमें शुद्ध पारा धातु मिलाना है। उतनी ही मात्रा में शुद्ध पारा धातु चाहिए दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और इन इन दोनों को मिलाने के पश्चात आप देखेंगे कि छोटी छोटी आप जो है इसके इसके द्वारा जब आप इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे तो दोस्तों पारा बंधने लग जाएगा। गोली के रूप में इसको बना करके रख लीजिए और मित्रों जैसे ही आप मुंह में रखेंगे तो दोस्तों आप जो है अदृश्य हो जाएंगे। जब गोली बन जाए तब इसको मुंह में रखनी है, ठीक है। और फिर आप दोस्तों देखेंगे कि आप लोग अदृश्य हो जाओगे, आपको कोई नहीं देख पाएगा, लेकिन आप सबको देख लोगे। और जैसे ही आपको सबके सामने आना है तो दोस्तों आप जैसे ही इस जादुई गुटखा को मुंह से बाहर निकालोगे तो दोस्तों आप सबको दिखाई देने लग जाओगे। लेकिन दोस्तों सावधान, इसमें मैं आपको जो है सचेत कर देना चाहता हूं कि इस जादुई गोली बनाने के लिए आपको बहुत सावधानी रखनी है। पारा धातु बहुत जहरीला होता है। यदि आप बिना शुद्ध किए हुए पारा धातु को, बिना शुद्ध किए हुए पारा धातु को अगर पलाश के फूल में मिला करके अगर इसका प्रयोग करते हो तो दोस्तों आप, आपकी इससे जान भी जा सकती है। इसलिए बड़े ही सावधानी से करें। जो बहुत ही जानकार हो, यानी कि जो बहुत ही बड़ा पारा धातु को शुद्ध करने वाला विशेषज्ञ हो, जो पारा धातु का शोधन कर सके, जो पारा धातु को शुद्ध करके उसके जहर को अलग कर दे और शुद्ध पारे धातु को आपके लिए जो है दोस्तों एकत्रित कर दे, आपके जहरीले पारा को शुद्ध पारा धातु में तब्दील कर दे, उस पारा धातु को आपको लेना है। किसी अच्छे जानकार को पकड़िए जो पारा धातु को शुद्ध करना जानता है, ठीक है दोस्तों। आपको फिर क्या करना है कि जैसे ही शुद्ध पारा धातु को आप जो है पलाश के सफेद फूल में मिला करके खरल करेंगे, लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा इसको आपको 21 दिन तक खरल करना है, ठीक है। और ऐसा आपको 21 दिन तक करना है। और करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि इस इसमें जो है दोस्तों गोली बनने लग जाएगी विशेष प्रकार की। आपको फिर इस, इसकी गोली बना लेनी है। गोली बनाने के बाद दोस्तों आपको रख लेना है और मुख में धारण करते ही आप अदृश्य हो जाओगे। आपको कोई देख नहीं सकता मित्रों, आपके ऊपर आयु का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। और दोस्तों यदि आप चाहें तो किसी भी मुश्किल कार्य को अंजाम अंजाम दे सकते हैं। मान लीजिए परिवार में अगर चोरी हो जाती है या परिवार में कोई कांड हो जाता है तो दोस्तों आप लोग जो है अदृश्य होकर के उन सब पर नज़र रख सकते हैं। मित्रों यह एक चमत्कारी प्रयोग है। दोस्तों आपने देखा होगा कि विद्यालय में बहुत सारे टीचर हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, ठीक है, और जो वो बच्चे होते हैं जो उन मास्टरों से पढ़ते हैं मित्रों, तो वो कई जो है कोई हवलदार बन जाता है तो कोई इंस्पेक्टर बन जाता है, कोई आईएएस बन जाता है, तो कोई पॉलिटिशियन बन जाता है, यानी कोई राजनेता बन जाता है। और कोई दोस्तों अगर कुछ नहीं पढ़ता तो दोस्तों वो रोड पर जो है रेडी लगाता है, ठेला लगाता है। यानी कि दोस्तों कहने का अर्थ है कि अगर आप किसी से अगर कुछ सीखते हो, अगर आप सही से सीखते हो तो दोस्तों आपका कल्याण निश्चित है। लेकिन दोस्तों जो आपको जो गुरु बताता है वो आईएएस नहीं बन सकता ना, क्योंकि वो उसका वो काम नहीं है, उसका काम है आपको पढ़ाना। इसी तरह दोस्तों मेरा काम है आपको सही जानकारी देना, आपको प्राचीन काल की अद्भुत जानकारी से अवगत करवाना, ताकि आप लोग भी हमारे इस रहस्य को जान सकें और इन इन रहस्यमयी तथ्यों को लेकर के, प्रयोगों को लेकर के आप भी इनका प्रयोग करके आजमा सकें। दोस्तों अगर आप निश्चित ही निश्चित मतलब निश्चित ही अगर आप मन में ठान लें तो दोस्तों जरूर आपका कार्य कार्य सफल होगा। दोस्तों यह प्रयोग वास्तव में बहुत ही प्रभावशाली है, आप एक बार करके देखिएगा। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत ही बारीकी से ध्यान रखना है और शुद्ध पारा धातु ही इस्तेमाल करिएगा, क्योंकि दोस्तों जो पारा धातु होता है वो शुद्ध रूप में नहीं होता, इसको शुद्ध किया जाता है। इसको शुद्ध करने में जो है मित्रों सात दिन से लेकर के जो है एक महीने तक का भी समय लग जाता है। लेकिन दोस्तों अगर कोई अच्छा विशेषज्ञ हो तो दोस्तों वह जो है पारा धातु को एक दिन से लेकर के सात दिन के अंदर अंदर जो है पारा धातु को शुद्ध कर देता है। तो दोस्तों आपको भी शुद्ध पारे का ही प्रयोग करना है, तभी यह कार्य करेगा, क्योंकि दोस्तों यह बहुत ही अद्भुत और दिव्य होता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी और अगली वीडियो का जरूर वेट करिएगा। उसमें हम दोस्तों पलाश के पेड़ के, जी हाँ दोस्तों, जो जो पलाश का सफेद फूलों वाला पेड़ है उसके और भी बहुत सारे चमत्कारी तांत्रिक प्रयोग लेकर के आएंगे। हमारे साथ जुड़े रहिएगा और अगली वीडियो का इंतजार करिए, पार्ट टू बहुत जल्द आने वाली है। धन्यवाद।